जय श्री राम भक्तों, जय श्री बालाजी महाराज, जय माता की। कैसे हो आप सब? आशा करते हैं कि सभी जो हैं सुरक्षित ही होंगे और बालाजी महाराज माँ अम्बे की कृपा भी बनी हुई है, यही हमेशा आप सभी के लिए कामना रहती है। तो आज हम जानेंगे, जैसे कि बहुत सारे लोगों के मन में ये सवाल होगा, जो लोग हमारे साथ बालाजी गए हुए थे उन लोगों का, और जो है और भी लोग जो बालाजी से आते हैं तो उनके मन में ये सवाल हो सकता है कि हम कौन सा ऐसा अखंड पाठ रखें इक्कीस दिन का, इकतालीस दिन का, जब हम बालाजी से आते हैं तो क्या बातों का ध्यान रखना चाहिए, पाठ कौन सा विशेष रखना चाहिए जिससे हमारे घर में सुख शांति समृद्धि हो। तो अंत तक बने रहिए, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आएगी। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और baba ke pyare channel को भी जरूर सब्सक्राइब करें। साथ में इंस्टाग्राम पे भी हमें फॉलो करना शुरू कर दीजिए, वहाँ पे भी आपको बहुत ही अच्छी अच्छी वीडियो देखने को मिलती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम जी।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। मेहंदीपुर की पवित्र कृपा आपके परिवार पर निरंतर बरसती रहे और जगत जननी माँ अंबिके की कृपा आपके घर में अन्नपूर्णा रूप में वास करे। जय श्री राम। क्या होता है, जब भी हम मेहंदीपुर बालाजी जाते हैं, जो नकारात्मक ऊर्जा हमारे शरीर में प्रवेश करी हुई होती है या हमारे घर में होती है, जब उस ऊर्जा को हम वहाँ छोड़ कर आते हैं बाबा के श्री धाम में, तो उसके बावजूद हम अपने घर के अंदर आकर इस प्रकार का हमें अपने घर को बनाना चाहिए कि कोई भी नकारात्मक ऊर्जा हमारे घर में प्रवेश ना करे। ऐसा हर व्यक्ति ही चाहता भी है। अगर आप चाहते हो कि कोई भी नकारात्मक ऊर्जा आपके घर में प्रवेश ना करे, उसके लिए हमें क्या करना चाहिए? जैसे मैंने कल अपने एक वीडियो बनाई थी अखंड ज्योत के उपरांत, तो उसी प्रकार से जब आप अखंड ज्योत जलाते हो या अपने नियमों को करते हो, अब उस नियम के अंदर और भी ज़्यादा जब शक्ति प्रवेश कर जाए तब वो नियम और भी ज़्यादा बलवान हो जाएंगे। और उन्हें बलवान करने के लिए हमें ऐसा क्या करना चाहिए, हमें आपको एक पाठ पकड़ना चाहिए जो कि हनुमान चालीसा का या सुंदरकांड का, ये आपके ऊपर डिपेंड है, जोन सा भी आप पकड़ सकते हो, बजरंग बाण का भी कर सकते हो आप। लेकिन मेरे मानने में तो आपको, आपको इकतालीस दिन तक आपको हनुमान चालीसा का पाठ ही करना चाहिए। हनुमान चालीसा का जैसे कि आप पाठ को उठा लीजिए, या तो आप ग्यारह हनुमान चालीसा उठा लीजिए, या इक्कीस हनुमान चालीसा उठा लीजिए, या इक्यावन उठा लीजिए, या फिर एक सौ आठ उठा लीजिए, या फिर सौ उठा लीजिए। सौ हनुमान चालीसा करने का अद्भुत फल प्राप्त होता है। जितना हम करेंगे उतना ज़्यादा आपके ऊपर कृपा प्राप्त होगी। आपके घर में जब आप हनुमान चालीसा का गान करोगे, आप सोच के देखो, जब आप हनुमान चालीसा का पाठ घर के अंदर कर रहे होते हो तो उस दौरान जो ऊर्जा है शरीर के अंदर अपने आप ही तेज होने लग जाएगी।
आपकी जो लगन है बाबा के श्री चरणों से लगने लग जाएगी। उस दौरान आपको विशेष तौर पर भोग लगाना चाहिए, क्योंकि जब आप मेहंदीपुर सरकार में जाते हो, बाबा के बाल स्वरूप के दर्शन करके आते हो, अब उस बाल स्वरूप के दर्शन के बाद हमें उन्हें किस किस प्रकार का भोग लगाना चाहिए, मैं आपको एक ही विशेष भोग बताऊंगा। ना तो जीवन में आपके ऊपर कभी कर्ज चढ़ेगा, ना आप कभी परेशान रहोगे, और बाबा भी आपसे अत्यंत हमेशा खुश रहेंगे। कैसे कि आपने वो जो भोग लगाना है, एक रोटी और उसके ऊपर थोड़ा सा शहद, शहद ओरिजिनल होना चाहिए, छोटी मक्खी का शहद हो, बढ़िया तरीके से शहद और रोटी का टुकड़ा तोड़कर आप अग्यारी पर भी भोग लगा सकते हो। बाबा से प्रार्थना कर सकते हो कि हे श्री बालाजी महाराज, हे आप भक्त शिरोमणि भी हो और वीर शिरोमणि भी हो, आप जैसी भक्ति ना तो किसी ने करी इस, इस इतिहास में और ना ही कोई कर रहा। प्रभु आपकी कृपा से हमारे अंदर जितनी भी भक्ति उत्पन्न हो रही है ये आपकी ही then है। हे बाबा, आपके श्री चरणों का आसरा लेकर जो व्यक्ति आपके श्री चरणों में आ जाता है, आप उसका कल्याण करते हैं और भव से पार भी उसे उतारते हैं। मैंने इतना सुना है कि आपके श्री धाम से कोई भी व्यक्ति कभी खाली नहीं लौटता, सिर्फ फर्क आपकी भावना का होता है। इस प्रकार की अटूट प्रार्थनाएं आपको अपने बाबा के सामने नित्य करनी है। आपने कोई अहंकारिक प्रार्थनाएं नहीं करनी कि बाबा मुझे ये बना दे, बाबा मुझे वो कर दे, बाबा मुझे वो कर दे, ऐसा कुछ नहीं। हमारा काम है अपने पिता के आगे अपने आप को नतमस्तक करना। अब हमारे पिता का काम है हमारे ऊपर जो भी कार्रवाई करवानी, वो दया दृष्टि उनकी किस प्रकार से चलती है ये वो जानते हैं, क्योंकि भगत के वश में है भगवान और भगत बगैर नहीं है उनकी शान। तो अब वो हमारी मानता स्वयं करवाते हैं, हमें उठाते हैं गिरे हुए को। अगर हमारे साथ किसी भी प्रकार की अनहोनी होनी होती है तो उसको भी रोक देते हैं। और जो कोई संकट, पहली बात तो आप कभी भी संकट को गलत मत समझना। बहुत से लोग सोचते हैं कि संकट है, भूत है, प्रेत है, इसको घर से निकाल दिया जाए, ये आत्मा दुष्ट है, पापी है, लुच्चा है। ये उसके कर्म के अनुसार उसके अंदर ये लुच्चापंथी आई है। अगर वो याद रखना, अगर वो संकट ना होता तो आप बाबा के दर से जुड़े हुए ना होते। अगर मेरे शरीर पर भी कोई ऐसी प्रक्रिया ना ही हुई थी तो शायद ही मैं आज बालाजी महाराज का नाम का प्रचार कर रहा होता। ये कहीं ना कहीं परमात्मा की कृपा भी है, दुख में भी उसकी कृपा है और सुख में भी उसकी कृपा है। हमें उसकी कृपा के बारे में अपने अंतर के भाव को हमेशा पॉजिटिव रखना चाहिए, हमेशा सकारात्मक रखना चाहिए। परमात्मा समय के अनुसार हमारे ऊपर निरंतर अपनी कृपाओं को बरसाते रहते हैं और बरसाने के दौरान और उस कृपाओं के अनगिनत रूप होते हैं, वो रूप दिखाई नहीं देते, अनगिनत रूप से वो शक्ति चलती है।
क्योंकि जिस प्रकार से हम किसी संकट को मेहंदीपुर में कैद करवाते हैं, माना जाए तो एक आत्मा को ना कोई कटती है, ना मरती है, ना जलती है, ना गलती है। क्योंकि गीता का अगर ज्ञान इसके साथ कंपेयर किया जाए तो इस प्रकार की कोई भी कार्रवाई नहीं होती। लेकिन प्रभु के चाहने से बहुत कुछ होता है, प्रभु की कृपा से बहुत कुछ होता है। आत्मा तो एक बहाना है मेरे बाबा, ये तो मैं भी जानता हूं। आत्मा तो एक बहाना है, असली तो तेरे दर पर जुड़ने का कार्य है, असली तो तेरे दर को पाने का कार्य है। आज इस आत्मा का मैं धन्य हूं, सौभाग्यशाली हूं कि अगर ये मेरे शरीर में आई तो आज मैं आपके दर से जुड़ने के लायक हो गया। नहीं तो मुझे क्या पता था कि कौन हनुमान जी की शक्ति कहां चलती है। सुना जरूर था कि कलयुग के जागृत देवता हैं, कलयुग में जल्दी शीघ्र प्रसन्न होने वाले हैं, लेकिन ये नहीं पता था कि बाबा वो स्थान ये है। इस चीज को जानने के लिए आपको उस आत्मा का भी धन्यवाद करना चाहिए। अगर वो आई है तो आपको बाबा के दर से जोड़ा है। अब जब वो हम बाबा के दर से जुड़ते हैं, हमारे अंदर की भावना जो होती है बहुत ज्यादा अटूट होती है। और जब वो भावना धीरे धीरे जब हमें कुछ मिलने लग जाता है, हम उस भावना के अंदर कहीं ना कहीं ये हो जाता है कि आज मेरे पास टाइम नहीं है, मैं बाबा मैं लेट हो गया, मैं आऊंगा जरूर, मैं मान लो बाबा ये नहीं कहते, लेकिन अपने समय के अनुसार धर्म का प्रचार जरूर करना चाहिए, कर्म का ज्ञान जरूर अपने अंदर धारण करना चाहिए, किसी का बुरा नहीं करना चाहिए, क्योंकि यही तो आत्मा का स्वरूप है। आत्मा क्या, उनके खुद के कर्म, जब वो कर्म मलिन हो गए तो हमारे शरीर पर वो कूद गए, अब वही फिर आत्मा बन गई। और जब हम परमात्मा के अधीन हो गए तो वो कर्म क्या हो गए, हमारे शरीर से धुल गए। उस चीज को आपको समझना चाहिए, बड़ा गहराई का टॉपिक है ये। अंदर के ज्ञान को समझिए कि कोई भी आत्मा मैली नहीं है, परमात्मा की देन है, उनकी शरण में चले जाइए। बाबा को खुश करने के लिए रोटी के ऊपर आपने घी, ये अपना शहद का आप भोग लगाइए और फिर देखिए आप चमत्कार को नमस्कार है।
शहद,
अपने आप ही अगर आपके ऊपर कर्ज है वो भी धुलने लग जाएगा। और अगर उस रोटी को, बची हुई रोटी को, एक रोटी को अपने घर में लिए और एक रोटी को गऊ को खिलाइए तो और भी ज्यादा उत्तम फल प्राप्त होगा आपको, आपको और भी ज्यादा कृपा की प्राप्ति होगी। आपके घर के अंदर जो आप मेहंदी पुरुष बालाजी से आप होकर आए हो, हो के आने के बाद अगर संकट इस प्रकार की प्रक्रिया करता है, इस प्रकार की आप अपने बाबा को भोग लगाकर, तरह तरह के भोग लगाकर प्रसन्न कीजिए। भोग के दौरान प्रार्थना का आवश्यक होती है, प्रार्थना अनिवार्य है, क्योंकि पाठ भी बहुत जरूरी है।
और पाठ भी।
इकतालीस दिन का जो आप पाठ ले रहे हो, उस पाठ के अंदर आप भोग भी दे रहे हो, अपने आप को शुद्धि, जब तक अंदर मेरा बीच में देखो टॉपिक तो था पाठ का, लेकिन बीच में ये बताना भी इतना जरूरी था क्योंकि जब तक आदमी अंदर से नहीं जुड़ेगा तो किसी भी पाठ को समझेगा नहीं। अब पाठ के अंदर हनुमान चालीसा का पाठ करो, संकट कटे मिटे सब पीरा, जो सुमरे हनुमत बलवीरा, संकट ते हनुमान छुड़ावे, मन कर्म वचन ध्यान जो लावे। क्योंकि जब आप इसका नित्य पाठ करने लग जाओगे, बाबा की अद्भुत कृपा आपके शरीर पर वास करने लग जाएगी और वो संकट जब घर में प्रवेश भी नहीं कर पाएगा, क्योंकि असली तो बहाना है प्रभु के अधीन होने का। अब ये समझने की बात है, आप अपना अपना नजरिया है, आप इसको कितना गहराई से समझते हो उसको उतना गहराई से समझिए। बाबा के दर से जब आप जुड़ जाओगे तो परमानेंट तो कोई संकट आपके घर में वास नहीं करता। बाबा की दर पर हमेशा नित्य नियम अपने कर्म के अनुसार आदमी अपने फल की प्राप्ति करता है। जिसका किसी का कर्म मैला है, किसी का कर्म ज़्यादा गहरा मैला है, किसी का कपड़ा ज़्यादा गहरा मैला है, वो धीरे धीरे ये कपड़ा साफ होता जाएगा, एक दिन वो सफ़ेद चादर की तरह बदल जाएगा। उस दिन आपके कर्म भी धुल जाएंगे और संकट से आप मुक्त भी हो जाओगे। बोलिए श्री बालाजी सरकार की। और जब आपका ये इकतालीस दिन का पाठ पूर्ण होता है, उस दौरान आप एक छोटा सा हवन कीजिए। अगर आप चाहते हो कि मैं बाबा के हवन पर भी एक वीडियो बनाऊं कि आपको किस किस सामग्री का लेने चाहिए हवन के लिए हनुमान जी महाराज की, तो उस पर भी मैं,
और नहीं नहीं मतलब जैसे जो लोग हमारे साथ जुड़े हैं क्या वो हमारे हमारे माध्यम से भी करवा सकते हैं? ये भी
हाँ, हमारे माध्यम से भी आप करवा सकते हो अपने हवन की प्रक्रिया, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। और हवन अगर आपने करवाना है तो आप भी कर, वो भी करवा सकते हो। अगर किसी और व्यक्ति ने भी करवाना है तो भी आप करवा सकते हो। नीचे हमारा नंबर दिया हुआ है। बहुत से भक्त पूछते हैं कि आपका नंबर कहाँ है, हमने नीचे ही हमारा नंबर दे रखा है, लेकिन उसमें टाइम सीमा के अनुसार दे रखा है, उसी के हिसाब से हम कार्य करते हैं। तो बो, तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी महाराज।
डिस्क्रिप्शन में है नंबर,
और इस पाठ का भरपूर फल आपको प्राप्त हो, आपको सद्बुद्धि हो, ज्ञान हो, अद्भुत ऊर्जा का शरीर में वास हो, क्योंकि हनुमान जी की जो ऊर्जा है वो अपरंपार है। और अंदर से अगर जब तक ऊर्जा अंदर से नहीं जगी होगी तब तक आप उनके नाम का प्रचार भी नहीं कर पाओगे।
तो पसीना बाहर नहीं आएगा।
और हनुमान जी जोशीले देवता हैं। आप ये मत सोचना कि हनुमान जी भक्ति में लीन रहते हैं, लेकिन अपने प्रभु के कार्य के लिए तत्काल आदेश का आत्म कार्य भी करते हैं, वो तुरंत आदेश लेकर तुरंत कार्रवाई करते हैं। इस प्रकार की भक्ति अंदर से जगाइए। जब भी आपको मेहंदीपुर के बारे में या हनुमान जी महाराज के बारे में कोई भी कार्य करना पड़ जाए तो आप तत्काल उस कार्य को कीजिए और उस बाबा के नाम लेकर प्रचार रूप में जुट जाइए। और फिर देखिए आपके दिन बदलते देर नहीं लगती, कर्ज उतरते देर नहीं लगती, किस्मत बदलते देर नहीं लगती, मस्तिष्क रेखाएं बदल जाती हैं, हस्त रेखाएं बदल जाती हैं। प्रभु की कृपा पाने से सब कुछ बदल सकता है। नामुमकिन को मुमकिन कर दे वो है श्री हनुमान जी महाराज। नामुमकिन को मुमकिन करने की ताकत सिर्फ बाबा के हाथ में ही है। तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी महाराज, जय माता की।
जय माता।